अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की इस गुफ्तगू में आपका खैर मकदम है। आज हमारे साथ जुड़ रही हैं प्रोफेसर Neera Agnimitra, जिनका ताल्लुक़ Department of Social Work University of Delhi से है, लेकिन Department of Social Work ख़ास तौर पे Delhi School of Social Work के नाम से मशहूर है और इसकी अपनी एक तारीख़ी लेगेसी है जिसके बारे में मैडम ज़्यादा बेहतर तरीके से बता पाएंगी। आज हमारी बातचीत सोशल वर्क के सिग्नेचर पेडागॉजी के हवाले से होगी जिसे हम फील्ड वर्क प्रैक्टिकम कहते हैं। तो मैम आपका खैर मकदम है, मैं आपका इस्तकबाल करता हूँ इस प्रोग्राम में।
बहुत शुक्रिया आपका, बहुत शुक्रिया। और मुझे बहुत खुशी है कि पहले तो मैं MANUU आई और MANUU में हम कांग्रेस को अटेंड करने आए हैं सोशल वर्क कांग्रेस के लिए। और मुझे लगता है कि हमने जब दिल्ली विश्वविद्यालय में कांग्रेस किया था तो लगा था कि हमने कुछ बहुत बड़ा अचीवमेंट किया है, लेकिन MANUU का अरेंजमेंट और मतलब टीम वर्क देखकर लग रहा है कि आपने मतलब इतना खूबसूरत, इतना बहुत ही अच्छी फीलिंग हो रही है और लगता है बार बार हम MANUU आए। आपने जो पूछा Delhi School of Social Work के बारे में, वो बहुत रेलेवेंट है क्योंकि बहुत सारे लोगों को वो कनेक्ट नहीं पता चलता और हम लोग भी प्रेफर करते हैं मुंह से आमतौर से Delhi School of Social Work निकलता है, क्योंकि जैसे आपने कहा कि एक लेगेसी है, ये एक ऑटोनॉमस इंस्टीट्यूशन हुआ करता था, फिर हम दिल्ली विश्वविद्यालय दिल्ली यूनिवर्सिटी से जुड़ गए, लेकिन इसकी एक हिस्ट्री है, एक इथॉस है, एक इंस्टीट्यूशनल, एक अभी भी हम बहुत ट्रेडिशनल हैं, आ, कुछ बहुत सारी चीज़ों को लेकर हम बहुत इमोशनल भी हैं और उसमें जो गुरु हैं जिन्होंने इसकी फाउंडेशन करी या इसके आगे लेकर गए, गंगराडे, रानाडे, गोरे साहब, पाठक साहब, आर आर सिंह साहब, तो उनका कहीं ना कहीं जुड़ाव Delhi School of Social Work के साथ ज़्यादा होने से हमको लगता है कि उनका भी वो एक रूहानी सा एक जो रिश्ता अपने गुरुओं के साथ है वो Department of Social Work से कैप्चर नहीं होता है, कहीं ना कहीं वो Delhi School of Social Work से कैप्चर होता है।
आपकी इस बिल्कुल सो नाम हमारी पहचान के लिए बहुत अहमियत रखता है।
जी जी जी
<laughs> मैम आपने तारीख़ की बात की, तो इसी तारीख़ के हवाले से जब हम सोशल वर्क की तारीख़ और हिस्ट्री की बात करते हैं तो there is a very important relevance of field work practicum in social work education, teaching and learning process. And uh, as far my knowledge goes, uh, you have done a remarkable job in uh, social work field, uh, field work in social work education practice. इस हवाले से मैम आप अपने स्टूड जब आप स्टूडेंट रहीं उस ज़माने में अपने फील्ड वर्क के जो एक्सपीरियंस हैं, जो तजुर्बात हैं, उसके बारे में कुछ हमें बताएं।
ज़रूर। ये एक मेरा बहुत पसंद पसंदीदा टॉपिक है जिस पे मैं आमतौर पे हर ओरिएंटेशन प्रोग्राम में, क्योंकि अब जो स्टूडेंट्स आते हैं वो उन बैकग्राउंड से आते हैं जहाँ पे उन्होंने एक इंस्टीट्यूशन फॉर द डिसेबल्ड नहीं देखा या एक स्लम कम्युनिटी या रीसेटलमेंट कॉलोनी से उनका ताल्लुक़ नहीं है। तो उनके लिए ये एक फील्ड वर्क में अपने को अडेप्ट करना भी बहुत मुश्किल होता है। तो ओरिएंटेशन में बहुत सारे स्टूडेंट्स फील्ड वर्क से बहुत घबराते हैं, वो कहते हैं क्लास ठीक है, तो उनको एक थोड़ा कंफर्ट देने के लिए, ईज़ देने के लिए मैं बहुत बार अपनी नैरेटिव्स, अपने स्टोरीज़ को शेयर करके उनको एक एहसास दिलाती हूँ कि इतना भी बड़ा हवा नहीं है, <laughs> लेकिन आपको तैयारी के साथ जाना है। वो इतना भी कैजुअल, हमारे गुरु थे प्रोफेसर के कुमार, वो हमेशा कहते थे field work is not free work. हम लोग आमतौर पे सोचते हैं वहीं जाएंगे, देखेंगे क्या हो रहा है, उसी हिसाब से काम करेंगे। तो एक सिस्टमेटिक तरीके से काम करना, प्लान करना, एक प्रोसेस अज्यूम करना, जो कि आजकल के जो स्टूडेंट्स हैं वो टास्क ओरिएंटेशन में जाते हैं, एक चीज़ किया अगले दिन बिल्कुल दूसरा चीज़, इसलिए कुछ जो कंप्लीट अचीवमेंट है उसका ना कम्युनिटी को एहसास होता है ना आपको एहसास होता है। तो मेरा प्लेसमेंट त्रिलोकपुरी त्रिलोकपुरी में था और आपने सबने आर आर सिंह सर के बारे में सुना है। <laughs> प्रोफेसर आर आर सिंह, जब मेरा जब लिस्ट निकली तो मुझे बहुत डर लगा क्योंकि <laughs> उनको उनकी एक्सपेक्टेशंस के साथ मैच करना बहुत मुश्किल था। तो त्रिलोकपुरी में उन्होंने आ, हर असाइनमेंट वो जो देते थे उसके लिए जस्टिफिकेशन मांगते थे, आपने ये ब्लॉक क्यों चुना, इसके बारे में मुझे पूरा रिपोर्ट चाहिए। तो हमने हर चीज़ को एविडेंस के साथ, जस्टिफिकेशन, लॉजिक के साथ कनेक्ट करके करना सीखा। तो त्रिलोकपुरी में जब हम प्लेस थे तो दो इंस्टेंसेस मुझे बहुत अच्छे से याद आते हैं। एक तो जब हम गए तो उन्होंने हमें कंप्लीट फ्रीडम दिया कि आप क्या करना चाहते हैं, तो रैपो बिल्डिंग से लेकर किस तरह से आपने कौन सी नई स्ट्रैटेजी चुनी आपने रैपो बिल्ड करने में, तो हमने इतने एक्सपेरिमेंट्स किए। आ, मुझे बहुत अच्छे से याद है और ये स्टोरी मैं सबको सुनाती हूँ कि जब मैं गई समझ में नहीं आता था कैसे हम इंट्रोड्यूस करें, तो इंट्रोड्यूस करने लगी तो एक दिन एक औरतें बैठी थी काफ़ी सारी, तो मैंने समझा रही थी मैं इस तरह आऊँगी, आपसे कुछ सीखूँगी, समझूँगी। तो पीछे से एक औरत ने बोला, आवाज़ आई मुझे, अच्छा तू सब सीखेगी जो हम कराएंगे करेंगे? मैंने कहा हाँ हाँ। पीछे गई तो एक अम्मा बैठी थी, अम्मा गोबर के उपले बना रही थी। तो बोली बैठ जा बैठ जा, बना उपले, तूने कहा था तुम हम जो कहेंगे। एक बार तो लगा कि भाग जाओ, मतलब गोबर को कभी छुआ नहीं। फिर एक बार लगा अब जब सोशल वर्क ज्वाइन कर लिया है तो अब किसी भी चीज़ से क्या डरना। मैंने आंखें बंद करी और मैंने वो गोबर में अपने हाथ डाल दिए और मैं आपको सच बता रही हूँ, मुझे इतना अच्छा लगा। उसके बाद मैंने I think ढाई उपले बनाए, तो उन्होंने डेढ़ उपला मुझे दिया, जा अपनी अम्मा को देना आज, आज इसी पे रोटी बना, बनाना।
उसके बाद मैं उपले वाली दीदी के नाम से फेमस हो गई। लेकिन वो एक ऐसा क्षण था कि जब पूरी कम्युनिटी ने मुझे एक्सेप्ट कर लिया, क्योंकि उनका मैंने एक ट्रस्ट विन कर लिया कि ये जो बोल रही हैं और जो ये कर रही हैं उसमें एक तालमेल है।
Yes.
फिर उसके बाद में इतना काम किया और आर आर सिंह ने कभी भी मतलब काम में शाबाशी नहीं दी, क्योंकि उन्हें लगता था कि कहीं पे शाबाशी दे दी तो ये सोचेंगे कि अब तो ये सर्वगुण संपन्न हो गई। तो मतलब हमने दाइयों को लेकर काम किया, दाइयों को मतलब 40 दाइयों को लेकर उन्हें कन्विंस करना कि आपको ट्रेनिंग की ज़रूरत है, आप ट्रेन हुई, आपको सर्टिफिकेट, और बूढ़ी बूढ़ी दाई उनकी ट्रेनिंग कराना, उन्हें किट्स देना, सर्टिफिकेट्स दिलाना। दाइयों को हमने फैमिली प्लानिंग के लिए, मतलब बहुत सारी जगहों में ये हुआ कि दाई तो
And this is a story of around which which
so this is 84।
that was I think the big maybe the beginning of these TBS traditional birth attendant trainings and all.
yes, बिल्कुल उनकी ट्रेनिंग हम ही ने वो शुरुआत करी और उनको कन्विंस करना कि मतलब जो 40 साल से बच्चे पैदा कर रहे हैं उनको, और फिर उनको फैमिली प्लानिंग के तौर पे ये कन्विंस करना कि इनके 4 बच्चे हो गए, अब आपको भी इनको कन्विंस करना है कि अब इनको भी फैमिली प्लानिंग की तरफ लेके जाना है। तो एक पूरा प्रोसेस जहाँ पे हमने बर्थ रजिस्ट्रेशन, डेथ रजिस्ट्रेशन सबको दाइस के साथ लिंक करके एक प्रोसेस बनाया। तो ये, और उसमें हमारा फील्ड वर्क जो था वो एग्ज़ाम पे रुकता नहीं था। मतलब एग्ज़ाम्स हो गए, समर ब्रेक हो गया, तो आप दोबारा जाइए, जो काम आपका छूट गया है उसको, क्योंकि फील्ड वर्क, देखिए फील्ड वर्क हमारे लिए ट्रेनिंग है, लेकिन कभी-कभी हम कम्युनिटीज़ को गिनी पिग्स की तरह यूज़ करते हैं, क्योंकि हम अपने फ़ायदे के लिए जाते हैं वहाँ पे, जो थोड़ा बहुत काम किया हमने उसको करके हम आके अपने मार्क्स लेके ज़िंदगी में आगे निकल जाते हैं। लेकिन जिन जिन औरतों के साथ आप काम कर रहे हैं, जिन बच्चों के साथ आप काम कर रहे हैं, उनको आप कुछ झूठे वादे करके चले जाते हैं। तो हमने ये सीखा कि आप जब फील्ड वर्क एक ह्यूमन लैब है, लेकिन उसमें ह्यूमन बीइंग्स हैं, है ना। हम कोई दो गलत एसिड्स को भी अगर मिला देते हैं तो विस्फोट हो जाता है।
Right.
तो ये तो लोग हैं, हम उनकी ज़िंदगियों के साथ कैसे खेल सकते हैं।
Right.
तो ये जो आ, मतलब मैं उन्हें गुरु, बहुत बड़ा गुरु इसलिए मानती हूँ क्योंकि उन्होंने कहा कि फील्ड वर्क आप करिए, लेकिन उसमें क्योंकि आप ह्यूमन बीइंग्स के साथ अटैच्ड हैं, कोई भी अपना वादा, अपना कमिटमेंट है जो उसको अधूरा छोड़ के आप नहीं जाएंगे। तो हमने ये सीखा कि उसको कहाँ लॉजिकल एंड तक लेकर जाना है और उसको कहाँ ख़त्म। एक और इंस्टेंस मैं आपको बताती हूँ, जब मैं फैमिली प्लानिंग के लिए, और बहुत मेहनत के बाद फैमिली प्लानिंग के तौर पे आप काम कर सकते हैं, तो मेरे पास एक महिला आती हैं, तो बोली नीरा दीदी आप बच्चे बंद करने का काम तो बड़ा अच्छा कराती हैं, लेकिन वो क्या जिनके बच्चे हैं नहीं।
है ही नहीं।
तो मुझे लगा कि ये तो बहुत एक मैं पर्टिनेंट सवाल है।
पर्टिनेंट सवाल है।
तो मैं उनको लेकर गई और उनकी जब मैंने फील्ड वर्क कंप्लीट किया तो उन्होंने एक बच्ची को जन्म दिया। तो उन्होंने मुझे खुशखबरी सुनाई कि आपकी वजह से हमारे घर में इतनी खुशियाँ आ गई। तो मैंने कहा कि अच्छा, बच्ची का नाम क्या रखा? उन्होंने कहा बच्ची का नाम नीरा रखा। <laughs> और आप मानेंगे उस बच्ची की शादी में कन्यादान उन्होंने मुझसे कराया। मतलब 21 साल की उनकी बिटिया हुई, 21 साल के बाद वो बेटी के साथ मेरा संपर्क रहा, वो स्कूल में गई, उसने ओपन स्कूल से किया। और कन्यादान के टाइम पे मैं 3 दिन उनके घर रही, जबकि मैं पढ़ा रही थी। सारे के सारे उन्होंने जितनी शादी की रस्में थी उन्होंने मुझसे कराई। मतलब कभी-कभी हम सोचते हैं कि फील्ड वर्क से क्या मिला, फील्ड वर्क से रिश्ते मिले, फील्ड वर्क से <clears throat> लोगों तक पहुंचने का एक ज़रिया मिला, ज़िंदगी अपनी भी जीने का एक एक और और वो जो लोगों के साथ रिश्ते हैं वो आज भी हैं। 17 ब्लॉक त्रिलोकपुरी में आज भी मुझे बहुत लोग जानते हैं। तो उस तरह के जो तजुर्बे, और ये हमारे गुरुओं ने क्योंकि हमें हमेशा रास्ता दिखाया और हमने उस रास्ते को फॉलो करना सीखा, और कहीं ना कहीं एक ब्लाइंड फेथ के साथ कि जो गुरु बता रहे हैं उस पथ पे चलेंगे तो।
तो मैम
और मैं तो आज कहती हूँ कि मैं आ, मैं टॉपर हूँ, लेकिन मुझे सोशल वर्कर, एक अच्छा सोशल वर्कर सिर्फ फील्ड वर्क ने बनाया।
बेहद दिलचस्प स्टोरी है मैम आपकी। दरअसल मेरा अगला सवाल कुछ और था, बट चूँकि आपने बहुत ही एक अहम बात जो है यहाँ पे उठाई कि स्टूडेंट्स मुसलसल फील्ड वर्क के लिए जाते हैं, या तो वो एक साल कम्युनिटी में रहते हैं या दो साल कम्युनिटी में रहते हैं, फिर नए स्टूडेंट चले आते हैं। तो एक तरह से देखा जाए तो एंगेजमेंट और कंटिन्यूटी तो है, लेकिन उस एंगेजमेंट और कंटिन्यूटी का उनकी ज़िंदगी पे, कम्युनिटी में जो लोग रह रहे हैं या जिस भी मसाइल पे हम काम करते हैं, उन लोगों की ज़िंदगी पे इसका क्या असर पड़ रहा है, वो एक बड़ा सवाल है जो आपकी बात से मैं इन्फर कर पा रहा हूँ। इस हवाले से जो in this context, how do social work institution should prepare themselves to maintain that continuity that should bring meaningful impact in the lives of community people with whom we are engaging for long period of time?
Right, ये बहुत ही आई थिंक सिग्निफिकेंट आपका क्वेश्चन है और इस पे अनफॉर्चुनेटली हम उतना तवज्जो नहीं दे रहे जितना हमें देना चाहिए, क्योंकि हमारा जो प्लानिंग है वो बहुत शॉर्ट टर्म हो गई है। इस साल का बैच, इस साल का फील्ड वर्क, अगले साल का बैच, एक नया शुरुआत, नई शुरुआत।
Yes.
हाँ, होना ये चाहिए कि जैसे स्पेशली जब हम कम्युनिटीज़ में काम करते हैं, इंस्टीट्यूशंस में एक कंटिन्यूटी बनी रहती है क्योंकि कुछ प्रोजेक्ट चल रहे हैं, वो आपके स्टूडेंट्स जाएंगे या नहीं जाएंगे वो चलते रहेंगे। लेकिन जब हम कम्युनिटीज़ में प्लेस करते हैं स्टूडेंट्स को, तो हर स्टूडेंट क्यों कम्युनिटी प्रोफाइल बनाए, वो क्यों नीड नीड्स असेसमेंट करे और कुछ कार्यक्रम करके, कुछ प्रोग्राम्स करके वो निकल जाए। <clears throat> तो एक जब तक हम एक वो चेन नहीं बनाएंगे, एक एक हम ये नहीं कहेंगे कि पिछले बैच ने इतना काम किया, अब आप इस काम को और आगे बढ़ाइए। और उसमें सुपरवाइज़र्स का बहुत बड़ा रोल है और सुपरवाइज़र्स का एक ही एजेंसी या कम्युनिटी को लंबे समय तक सुपरवाइज़ करना बहुत ज़रूरी है, जिससे कि वो उनका भी एक, वो भी कम्युनिटी को उतना ही अपनाएं, ओनरशिप हो।
ओनरशिप, right,
जैसे हम लोग जब जाते थे तो आर आर सिंह हमको लेकर जाते थे और हमको कहते थे कि इन्हीं ब्लॉक्स में से आपको चुनना है, क्योंकि यहीं पे साल दर साल काम होता। तो हम हमेशा काम को आगे बढ़ाते थे। जैसे मुझसे पुरानी जो स्टूडेंट थी, मैं राजस्थानी एक ब्लॉक में काम करती थी, तो नीड्स असेसमेंट हुआ हुआ था, तो मुझे ऑलरेडी पता था कि मुझे न्यूट्रिशन पे काम करना है। न्यूट्रिशन पे काम करते करते मुझे औरतों ने कहा कि दीदी आठ बच्चे हो गए, नौ बच्चे हो गए, कुछ नहीं पता चल रहा, तो उस नीड में से निकला। अगले स्टूडेंट को गाइड किया कि अब वो कर दिया मैंने, अब एक नई नीड निकली। तो उस प्रोसेस के थ्रू कम्युनिटी को हमेशा लगा कि कुछ हो, और एक पॉजिटिव इमेज बिल्डिंग भी थी डिपार्टमेंट की। अब वो नहीं है अनफॉर्चुनेटली। तो हमें उस दौर को दोबारा लाना पड़ेगा कि हमने अगर एक कम्युनिटी को अडॉप्ट कर लिया तो उस कम्युनिटी के लोगों के साथ हमें एक लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप, उनके नीड्स पे कंसिस्टेंटली और सिस्टमेटिकली काम करना, उनके साथ जुड़ना, और एक हैंड होल्डिंग का फेज़ होना चाहिए कि जो पिछले बैच के स्टूडेंट्स हैं और जो अगले बैच के स्टूडेंट, जैसे मैं आपको बताऊं, हम लोग जब मैं पास आउट कर गई तो आर आर सिंह ने मुझे भेजा नए बैच के स्टूडेंट्स के साथ कि आप इनका परिचय कराइए, तो हमें अगले बैच को स्ट्रगल नहीं करना पड़ा।
relationship, right, right.
<clears throat> Anganwadi worker से, आशा से, आशा वर्कर से, कम्युनिटी लीडर से, औरतों से, ग्रुप से, तो वो उस काम को आगे बढ़ा ले गए।
This is a sort of transformational process जो हमको फील्ड में आगे भी करना है।
आगे भी करना है, और उससे फिर आप लॉन्ग टर्म चेंज देख सकते हैं।
Right,
उससे कम्युनिटी को भी लगता है कि ये सिर्फ हमारा इस्तेमाल करने नहीं आए हैं।
right, right.
और एक जो आजकल वो है कि स्टूडेंट्स का सोशलाइजेशन स्किल्स बहुत बहुत सिमट गया है। मतलब in this, वो मोबाइल फ़ोन पे, फेसबुक पे, इंस्टा पे इतने हैं कि अगर आपको, आप उनको किसी व्यक्ति के सामने, तो उन्हें कैसे बात करनी है, कैसे शुरुआत करनी है, कैसे कनेक्ट करना है, वो आता नहीं है।
With this digital world and mobile phones and all.
तो इसमें भी सुपरवाइजर्स का रोल है कि डेमोन्स्ट्रेट करना पड़ता है। आप जाकर डेमोन्स्ट्रेट करिए कि ये महिला का ग्रुप है, देखिए आप मेरे, मुझे ऑब्जर्व कीजिए मैं किस तरह से इनके साथ में एक वार्तालाप स्थापित करके और इनसे एक रैपो बिल्ड कर लेती हूँ कि कल को, तो ये छोटी-छोटी चीज़ें जो हैं, अब मुझे नहीं पता कि सॉल्यूशंस तो मेरे पास नहीं है, लेकिन जब तक हम ये नहीं करेंगे तब तक मुझे नहीं लगता कि फील्ड वर्क से रियली में वो हमें लर्निंग मिलेगी, आउटकम्स मिलेंगे जो ट्रेडिशनली हमें मिलने चाहिए।
हम्म, बिल्कुल।
फील्ड वर्क की जो ट्रेनिंग है ना, बहुत बहुत अहम है। सुपरवाइज़र का रोल बहुत अहम है।
और छोटी छोटी चीज़ों के लिए तैयार करना स्टूडेंट्स को, तो स्किल्स, मुझे वैल्यूज़ से बहुत लगाव है, क्योंकि हम कहीं ना कहीं नॉलेज और कॉम्पिटेंसीज पे आज काफ़ी हम एक उस पे हम फोकस कर रहे हैं, लेकिन जो हमारा पूरा वैल्यू बेस है, है ना, हम प्रेजुडिस्ड हैं, हम हम जा रहे हैं, हम एक धर्म के प्रति, एक जाति के प्रति, क्योंकि बच्चा जिस संदर्भ से आ रहा है वो उन प्रेजुडिसेस को कैरी करके फील्ड वर्क में लेके जाता है, इससे काम करना है, इससे नहीं करना है।
हम्म। यस, उनके अपने ऑलरेडी सोशल बैगेजेस पहले से ले
ऑलरेडी प्रेफरेंस प्रेफरेंसेस हैं, प्रेजुडिसेस हैं, मैम इस बस्ती में करेंगे, यहाँ नहीं करेंगे। उसके लिए जब तक हम उनको एटीट्यूडनल चेंज और वैल्यू चेंज नहीं लाएंगे तब तक, और वैल्यूज़ पे सोशल वर्क Education बिल्कुल काम नहीं कर रहा है। आप आज भी किसी से पूछिए आपने वैल्यू इंटीग्रेट, उनको वही आता है principle of acceptance, self determination. तो ये जो हैं ये कुछ लूप होल्स हैं जो अब नए फैकल्टी को इस पे ज़रूर सोचना पड़ेगा।
सोचने की ज़रूरत है। मैम, इस कड़ी को आगे बढ़ाते हुए अ, मेरा जो अगला सवाल है वो स्टूडेंट सेंट्रिक सवाल है। फील्ड वर्क प्रैक्टिकम को अगर हम देखते हैं तो इसके कई सारे छोटे-छोटे कंपोनेंट्स होते हैं। फील्ड वर्क में जाना, वहाँ पे समय बिताना, अपनी डायरीज़ लिखना, सुपरवाइज़र के साथ मीटिंग करना, फील्ड वर्क प्रेजेंटेशंस देना, फिर फाइनल रिपोर्ट्स बनाना।
जी।
आपको कभी ऐसा लगता है कि एट टाइम स्टूडेंट को ये काफ़ी बर्डनसम लगता है, जाना और आना ही फील्ड वर्क में काफ़ी चैलेंजिंग कभी-कभी हो जाता है? So what are your thoughts about making field work more interesting and engaging?
I think देखिए, एक रिगर और एक विगर जो चाहिए, अगर हम सोशल वर्क में कंफर्टेबल स्पेसेस देंगे तो फिर हम ही इनजस्टिस कर रहे हैं। क्योंकि देखिए, social work is not a comfortable space. Social work में जब तक आपको डिस्कम्फर्ट फील नहीं होगा, आप, क्योंकि आप ट्रॉमा के साथ ही डील करेंगे, आप पेन के साथ डील करेंगे, आप डिसएडवांटेज, डेप्रिवेशन के साथ फील करें।
Hmm hmm right
तो अगर आप बड़े प्रिविलेज होके और कंफर्टेबल स्पेसेस से आएंगे ना, तो आपकी एम्पैथी बनेगी ना आपकी, तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि उनको थोड़ा डिस्कम्फर्ट जोन में डालना भी हमारा फ़र्ज़ बनता है।
right. Hmm
अगर हम हम बहुत कोशिश करते हैं कि इनके Distance ज़्यादा दूर ना हो, वो सब ठीक है, लेकिन बियॉन्ड अ सर्टन अगर आप उनके अहाते में, उनके आंगन में ही उनको फील्ड वर्क देंगे तो फिर वो वो जो संघर्ष है जिससे एक आम आदमी भी बस से या मेट्रो से या पैदल और आज भी ई रिक्शा से पहुंचता है, बुराड़ी या जगतपुर, तो वो उनको कैसे एहसास होगा?
hmm right right Is it something like they don't own and engage themselves in that way with the field and the people, uh, because उनको लगता है कि it's more a kind of an activity that I have to, it's more a kind of a task that I have to complete.
उसमें भी ना कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि मैं तो हमेशा ये सोचती हूँ कि हम जो भी लैक्यूने या शॉर्टकमिंग्स फेस करते हैं उसमें the role of the educator is prime.
हाँ।
हम सारा का सारा उसका जो दोष है वो हम स्टूडेंट्स पे कि आज के स्टूडेंट्स ऐसे हैं, हम कभी इंट्रोस्पेक्ट नहीं करते।
हम्म।
Are we investing that much? मतलब हम जिस सीरियसनेस से हमें फील्ड वर्क लेना चाहिए या सुपरविजन लेना चाहिए, हमारे ज़माने में फोर्टनाइटली इवैल्यूएशन होता था, सो, और हम वेट करते थे कि अब आर आर सिंह ने क्या इवैल्यू, मतलब ऐसे धुक धुक होती थी जैसे कि कोई बोर्ड कर, और हम उनके इनपुट्स को आजकल ना तो सॉरी टू से उस प्रोसेस को हमने इतना अंडरमाइन कर दिया है कि इवैल्यूएशन, और इवैल्यूएशन से ही होता था कि हम कहाँ इम्प्रूव कर सकते हैं, you know, concurrent field work, consistent, तो वो सारी चीज़ें हमने खुद ही तो अपने को समेट लिया।
Hmm, yes.
और फील्ड वर्क अब थोड़ा सा सबको बोझ लगने लगा है। और आप बताइए कैसे प्रैक्टिस होगी, आई मीन थियोरी पढ़ के आप कैसे signature Pedagogy, और दूसरी तरफ हम खुद ही उसको अंडरमाइन कर रहे हैं।
On the one hand we call it a signature pedagogy.
तो मुझे इसके लिए भी लगता है कि I think सब स्कूल्स ऑफ सोशल वर्क को इस पे जुड़ना पड़ेगा, और बहुत सारे फैकल्टी को मिनिमम स्टैंडर्ड्स के लिए आई डोंट नो एक्सेप्टेंस है कि नहीं, लेकिन मुझे लगता है कि कुछ चीज़ें हैं जिन पे हमको मिनिमम स्टैंडर्ड्स को कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना चाहिए। उसमें इंडिविजुअल कॉन्फ्रेंसेस हैं, उसमें इवैल्यूएशंस हैं। आप इवैल्यूएशन छोटा कर दीजिए लेकिन उस प्रोसेस को एलिमिनेट नहीं कीजिए। तो वो सब चीज़ें जब तक नहीं आएंगी फील्ड वर्क में, फील्ड वर्क हमने सेमेस्टर में तीस दिन को कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना है। मतलब हम कोशिश करते हैं अपने डिपार्टमेंट में कि अगर छुट्टियां होके कम होता है तो हम एडिशनल फील्ड वर्क डेज डाल के तीस दिन, क्योंकि स्टूडेंट्स को लगना चाहिए तीस दिन फील्ड वर्क करना है, उसमें सिर्फ टेन परसेंट ही छुट्टी मिलेगी।
Hmm.
तो सीरियसनेस ऑफ फील्ड वर्क, किस तरह से चुनाव करना है एजेंसीज का, आपको पता है अब ये ग्लोबलाइज नियो लिबरलिज्म के पैराडाइम में बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशंस अब सिमट गई हैं, फंड नहीं है, स्टाफ नहीं है, तो चयन कर, और स्टूडेंट स्ट्रेंथ बहुत बढ़ गई है।
Hmm.
एक कम्प्लीटली डिपार्टमेंट को एक टीम को ज़रूर आ, मतलब एक टीम होना चाहिए जो साल भर अच्छे प्लेसमेंट ऑर्गेनाइजेशंस का चुनाव करे, ऑडिट करे, वहाँ हमें पता हो कि किस तरह का काम हो। तो वो जो एक सीरियसनेस है even in terms of organising field work, उसमें भी एक सीरियसनेस चाहिए, तभी हम स्टूडेंट्स को उस तरह का एक्सपीरियंस दे पाएंगे जिसमें उनका दिल लगे, उनको एक चैलेंज महसूस हो, उनको वो लर्निंग एक इंटीग्रेट करने का मौका मिले।
Right.
तो बहुत सारे चैलेंजेस हैं, लेकिन अब जो ये सेमेस्टर मोड आ गया है, ये जो बहुत सारे नए टीचिंग आवर्स, ये सब, इन सब में मुझे बहुत दुख होता है कि फील्ड वर्क को हम कहीं ना कहीं कॉम्प्रोमाइज़ करते जा रहे हैं।
इसी से जुड़ा हुआ मेरा आखिरी सवाल मैम आपसे ये है कि इन तमाम जो ये जो ये जो सिचुएशंस हैं, मतलब स्टूडेंट्स के लेवल पे और एजुकेटर्स के लेवल पे और पर्सपेक्टिव्स रिगार्डिंग फील्ड वर्क को लेकर के, तो वो क्या ऐसे इनोवेटिव तरीक़े हैं, what are those innovative ways and mechanisms जिसके ज़रिए हम फील्ड वर्क के जो, का जो पूरा प्रैक्टिकम है उसे दिलचस्प और इंटरेस्टिंग बनाएं ताकि स्टूडेंट्स ख़ुद को ज़्यादा से ज़्यादा इंगेज कर सकें और जो रिज़ल्ट्स हैं वो that could be more effective and meaningful.
Right right. सबसे इम्पॉर्टेंट तो है कि अगर डिपार्टमेंट्स के अपने प्रोजेक्ट्स हैं तो या कुछ अडॉप्टेड, जैसे उन्नत भारत अभियान है, हम दिल्ली यूनिवर्सिटी में हमने पांच गांवों को अडॉप्ट किया है, तो उसमें क्या है कि एक हमारी पहल है, हमारा सपोर्ट है, बैकग्राउंड है, दिल्ली यूनिवर्सिटी की एक गुडविल है, तो अगर उन प्रोजेक्ट्स में हम अपने स्टूडेंट्स को लगाएं तो वो जो हमने अभी डिस्कस किया कि लॉन्ग टर्म कंटिन्यूटी, कम्युनिटी ऐसे चीटेड फील नहीं करती है, और उसमें फैकल्टी, मुझे लगता है फैकल्टी के विजिट्स और डेमॉन्स्ट्रेशंस, क्योंकि स्टूडेंट आज सिर्फ मेरा बताना कि कम्युनिटी में ऐसे संपर्क बनाना है ऐसे नहीं सीखेगा, उसमें आपको रोल मॉडलिंग करनी पड़ेगी।
Yes yes
आप जिस तरीके से बात करते हैं एक इंसान को, आप इज़्ज़त से, किसी को आप अम्मा बुला रहे हैं, किसी को भाईजान बुला रहे हैं, है ना, किस तरह से रिश्ते, अब क्यों आप, आपसे क्यों कोई जुड़ेगा जब तक आप उसको कोई, उसको कुछ महसूस नहीं होगा या उसको कुछ कनेक्ट नहीं होगा, कुछ मिलेगा नहीं, तो किस तरह अम्मा बुलाना है या दीदी बुलाना है या लोगों के नाम नोट करके कल को कहना है आदाब माला दीदी या आदाब शबाना दीदी, तो वो सब स्टूडेंट्स आजकल हम लोग शायद कर लेते थे, लेकिन आज के बच्चों को ले जाके दिखाना पड़ता है।
connect नहीं होगा। Yes
बच्चे तो नहीं है, एडल्ट्स हैं, तो उनको वो you know walk the talk करना बहुत ज़रूरी है। उसके बाद बच्चे कैच करते हैं, अगर आप उनको वो रोल मॉडलिंग करके दिखाते हैं तो मुझे लगता है एक तो प्रोजेक्ट्स ऑनगोइंग, एक हमें ना उन्हें छोटे, हम उन्हें बहुत बड़े बड़े टास्क्स एक्सपेक्ट करते हैं, हम एक्सपेक्ट करते हैं कि वो वंडर्स क्रिएट, हर बच्चे का एक ग्रोथ ट्रैजेक्टरी अलग होता है, तो उसके लिए अगर हम एक क्रिएटिवली कि आपको सिर्फ हम कहते हैं डिसकंटेंट जनरेट करना है, या हम कॉन्शियंट बड़े बड़े वर्ड्स हम क्लास में बात करते हैं, लेकिन उस कॉन्शियंटाइजेशन को कैसे फील्ड में करना है ये तो हम नहीं सिखाते हैं।
right right
तो थियोरी में वो कुछ सीख रहे हैं, फ्रेरे पढ़ रहे हैं, ग्रामशी पढ़ रहे हैं, लेकिन फील्ड में उनको कॉन्शियंटाइजेशन क्या है, ऑर्गेनिक इंटेलेक्चुअल क्या है, ट्रेडिशनल इंटेलेक्चुअल पता ही नहीं है।
hmm that's my question yeah
और integration of theory into practice हमारी बहुत बहुत वीक विकेट पे है। इंटीग्रेशन ऑफ थियोरी अलग प्लेट अलग ट्रैक पे चल रहा है, फील्ड वर्क अलग ट्रैक पे, फील्ड वर्क कॉमन सेंस पे चल रहा है वो, तो वो कैसे ये जो इंटीग्रेशन के कोर्सेज हमें और एक, मैं तो हमेशा मैंने लिखा है अपने आर्टिकल्स में कि एक अलग से कोर्स होना चाहिए only for integration of theory into practice, क्योंकि आप कहीं कनेक्ट नहीं कर रहे हैं। तो ये सब तरीके,
We can we can hope that you as a senior educator will certainly find out the ways to integrate this theory and the practice. और um, आप बिल्कुल सही फरमा रही हैं मैम कि आज भी हम लोग इस इस पहल में अभी भी थोड़ा कहीं ना कहीं कमज़ोर हैं, बट मैं उम्मीद करता हूँ कि हम ज़रूर इसमें कामयाब होंगे और फील्ड वर्क प्रैक्टिकम जो सोशल वर्क का एक अहम पार्ट है उसे मज़बूत बनाएंगे ताकि स्टूडेंट की लर्निंग भी बेहतर हो और हम कम्युनिटी सेटिंग और जो हमारे क्लाइंटेज हैं उस पर भी हम एक बेहतर इम्पैक्ट ला सकें।
उसमें एक चीज़ और मैं कहना चाहूँगी, जैसे फील्ड वर्क में हम सिर्फ एक स्टेक होल्डर मानते हैं या दो, सुपरवाइज़र और स्टूडेंट।
No, there are multiple stakeholders.
उसके अलावा Community में बहुत स्टेक होल्डर्स हैं। हम कभी क्या उनको अपने डिपार्टमेंट में बुलाकर उनको क्या कभी हम कोई टोकन ऑफ एक्नॉलेजमेंट देते हैं कि आप लीडर हैं, आप आशा वर्कर हैं, आप आंगनवाड़ी वर्कर हैं, तो हमें उन लोगों को भी अपने कार्यक्रम में, ट्रेनिंग में सम्मिलित करना पड़ेगा, शामिल करना पड़ेगा।
इस नहज पे हमने एक पहल की है मैम अपने डिपार्टमेंट में, जिसे हम एनजीओ मीट कम एग्जीबिशन का नाम देते हैं। हर साल हमारे जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं, मोस्टली जो फील्ड वर्क एजेंसीज़ हैं और कम्युनिटी से जो इंपॉर्टेंट पर्सन है, we invite them in our department and we do have relevant talk around field work and making field work effective. और साइड बाय साइड स्टूडेंट एक जो है उसमें एग्जीबिशन भी ऑर्गेनाइज करते हैं उन एजेंसीज़ का। इसका जो एक इम्पॉर्टेंट आउटपुट निकल के आया जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ वो ये कि हमने फील्ड वर्क का जो मैनुअल है, फील्ड वर्क मैनुअल, वो डेवलप किया, जिसमें we have done a micro planning. It's a kind of sample that student can use कि अगर हम फील्ड वर्क की प्लानिंग कर रहे हैं तो एक पर्टिकुलर एक्टिविटी करने के लिए टास्क ए से लेके टास्क वाई तक कौन कौन से छोटे छोटे प्लानिंग करनी है, आप वो एक्टिविटी कर रहे हैं तो उसका ऑब्जेक्टिव क्या है, कितने दिन में करेंगे, इसकी रिपोर्ट क्या होगी, कब सबमिट करेंगे, इसका आउटपुट इंडिकेटर क्या होगा, राइट राइट।
आपको हम्म पूरी प्रोसेस, हम्म हम्म तो वो उस टाइम फ्रेम में कुछ अचीव कर पाते हैं।
तो इस तरीके से हमने कोशिश की है और ये एक सैंपल हमने ऑर्गेनाइजेशंस को लेके बनाया है ताकि स्टूडेंट सिर्फ उसी को नहीं फॉलो करें, they basing on that they build their own micro planning for the field work.
नहीं, ये बहुत इम्पोर्टेंट है।
तो इस तरीके की कुछ कुछ
नहीं, दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि एनजीओज, हमारे बहुत सारे एजेंसी सुपरवाइजर्स बहुत डीमोटिवेटेड फील करते हैं क्योंकि आपने उनको कोई हिस्सेदारी नहीं दी हुई इवैल्यूएशन में, फीडबैक में, तो उनको भी एक एक एक्नॉलेजमेंट चाहिए। तो उनको you know बुलाना, उनसे डिस्कस करना। और एक हमने भी एक एक्सरसाइज की थी जब मैं फील्ड वर्क डायरेक्टर थी कि हमने डोमेन स्पेसिफिक यू नो मीटिंग्स करी और हमने डोमेन में क्या लर्निंग एक्सपेक्टेशंस होनी चाहिए, उनको कैसे अचीव करना चाहिए, ये हमने एजेंसी सुपरवाइजर्स के थ्रू वो पूरा गाइडलाइन बनाया।
हम्म हम्म। Great.
तो दे फेल्ट वेरी इंपॉर्टेंट कि जो हमारी फील्ड की रिक्वायरमेंट्स हैं आपने पूछी नहीं तो मोस्टली तो हम लोग अपना काम Absolutely and उसके बाद उनका इंटरेस्ट बहुत बढ़ा क्योंकि उन्हें लगा कि उन्हीं की गाइडलाइंस के बेसिस पे अब काम भी दिया जा रहा है।
They are they feel that their issues are acknowledged. बिल्कुल बिल्कुल।
तो ये स्टेक होल्डर्स बहुत ज़रूरी, इनफैक्ट इवन जो एडमिनिस्ट्रेशन है, जैसे हम लोग ने उन्नत भारत अभियान के गांव को अडॉप्ट किया है, तो जो डिस्ट्रिक्ट लेवल एडमिनिस्ट्रेशन के लोग हैं उनको भी आप बुलाइए, बिकॉज उसके बिना आप पानी पे काम कर रहे हैं, आप बिजली पे काम कर रहे हैं, एनजीओ की भी कुछ मजबूरियां हैं, कुछ लिमिटेशंस हैं, तो हमें गवर्नमेंट एजेंसीज को भी यू नो स्टेक होल्डर्स मानना पड़ेगा।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
और ये ज़रूरी है कि ये डिपार्टमेंट्स करें, तभी फील्ड वर्क एक्चुअली में फील्ड वर्क होगा। अदरवाइज़ वो स्टूडेंट्स भी बहुत बार मैं मैं मानती हूँ कि उन्हें भी समझ नहीं आता, राइट right, वो फेक रिपोर्ट्स लिखने पे मजबूर होते हैं क्योंकि दे आर क्लूलेस, उनको कुछ आइडिया ही नहीं कि करना क्या है।
Right, agreed, right right right.
तो ये सब अगर हम करें और एक कंट्रोल रूप में कुछ करें, because times have changed now, so बहुत सारी चीज़ों में एंड गुड प्रैक्टिसेस, इतनी इतनी सारी गुड प्रैक्टिसेस हैं of field work across the country, तो हमें भी एक वो साइलॉस की तरह ऑपरेट ना करके वी शुड अडॉप्ट. आपने जैसे ये बताया, बहुत सारी अच्छी अच्छी प्रैक्टिसेस हैं जिनसे फील्ड वर्क पे, बट सबसे इम्पॉर्टेंट है कि जब तक एज एजुकेटर्स हम उस फील्ड वर्क को कोर मान के यू नो उसके साथ जस्टिस नहीं करेंगे,
Not making signatory the the secondary one.
it will not help, it will not help.
आज की इस गुफ्तगू में हमारे साथ जुड़ने के लिए आपका बेहद शुक्रिया। अ, हम उम्मीद करते हैं कि नाजरीन आपने इस टॉक से इस्तिफ़ादा हासिल किया होगा और मज़ीद जानकारी के लिए आप इस पते पे राब्ता करें। आज के लिए इतना ही। आइंदा फिर मुलाकात होगी एक नए मेहमान के साथ। बेहद शुक्रिया।